स्वागत है आपका अपने चैनल MGM CAREER INSTITUTE में। तो चलिए बच्चों, आज जो हम सब्जेक्ट शुरू करने वाले हैं हमारा वो है ENGINEERING MECHANICS for the first year of engineering syllabus. चलिए इसके अंदर हम बात करते हैं सबसे पहले SYSTEM OF FORCES के बारे में। ठीक है, हमारा जो चैप्टर है उसका नाम क्या है, SYSTEM OF FORCES। अब SYSTEM OF FORCES से आप क्या समझते हैं? सबसे पहली बात, SYSTEM OF FORCES को आप कह सकते हैं कि एक फोर्सेस का कलेक्शन है जो कि एक्ट कर रहा है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर। ठीक है, अब फोर्सेस आपको पता ही है कि अब पुश और पुल, ठीक है, ये फोर्स हो जाती है। अब बात करते हैं सबसे पहले इन फोर्सेस के टाइप्स के बारे में बेटा। तो पहला टाइप जो निकल के सामने आता है वो होता है कोप्लेनर और दूसरा होता है नॉन कोप्लेनर फोर्सेस। तो एक एक करके हम इनकी डेफिनेशंस को जानेंगे और उनके कुछ यहाँ पर मैं टाइप्स भी दिए हुए हैं आपको, उनको भी हम एक एक कर कर देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं बेटा कोप्लेनर फोर्सेस। कोप्लेनर फोर्सेस से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ डेफिनेशन लिखी हुई है एक स्टैंडर्ड फॉर्म में कि when all the forces are acting in the same plane are called coplanar forces. तो आपको नाम से ही पता चल रहा है कोप्लेनर का मतलब होता है कि जो फोर्सेस एक ही प्लेन के अलोंग एक्ट कर रही है वो सारी फोर्सेस क्या हो जाएंगी, कोप्लेनर फोर्सेस। जैसे कि आप इस डायग्राम के अंदर देख सकते हैं कि जितनी भी फोर्सेस लग रही हैं बेटा वो एक ही प्लेन के अलोंग है, भले ही इनका डायरेक्शन क्या है, अलग है। ठीक है, चलिए अब आगे हम बात करते हैं नॉन कोप्लेनर फोर्सेस के बारे में। नॉन कोप्लेनर फोर्सेस से आप क्या समझेंगे कि ये फोर्सेस का ऐसा सिस्टम है जहां नंबर ऑफ फोर्सेस जो हैं वो एक डायरेक्शन में रिमेन नहीं होती है, यानी कि ये पूरा अपोजिट है किसके बेटा, ये अपोजिट है कोप्लेनर फोर्सेस के, यानी कि इसके अंदर अलग-अलग प्लेन के अंदर फोर्स एक्ट करेंगी। चलिए अब तीसरा जो है हमारा यहाँ पर में इसका टाइप आ जाता है, पहला आता है collinear forces. When the line of action of the forces is acting along the same line for a system, such force is known as collinear force. यानी कि सीधी सी बात है कि एक ही लाइन के अलोंग अगर कोई फोर्स एक्ट कर रहा है तो कौन सी फोर्स हो जाएगी, कोलिनियर फोर्स हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं अगला जो कि है हमारा कॉन्करेंट फोर्सेस। कॉन्करेंट फोर्सेस से आप क्या समझते हैं कि if all the lines of action of forces act on a single point then it is called concurrent force. यानी कि पूरी की पूरी लाइन ऑफ एक्शन सभी फोर्सेस की किसी एक सिंगल पॉइंट के अलोंग एक्ट करती है तो वो फोर्स कौन सी हो जाएगी, कॉन्करेंट फोर्स हो जाएगी। चलिए अगला कौन सा है बेटा, नॉन कॉन्करेंट फोर्सेस। अब इसके अंदर आप क्या कह सकते हैं कि two or more forces whose magnitude are equal on a single line then it is called non concurrent forces. यानी कि ये बोल रहा है कि जब दो या दो से ज्यादा फोर्सेस जिनका मैग्नीट्यूड इक्वल है और वो एक करे किसी सिंगल लाइन के अलोंग तो वो कौन सी हो जाएगी, नॉन कॉन्करेंट फोर्स। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है कि इनका मैग्नीट्यूड सेम है और इक्वल है लेकिन डायरेक्शन सेम नहीं है, इसीलिए इनका नाम क्या आ गया बेटा, नॉन कॉन्करेंट फोर्सेस। चलिए अगला हम देखते हैं पैरेलल फोर्सेस। पैरेलल फोर्सेस के बारे में हम बात करें तो यहाँ स्टैंडर्ड डेफिनेशन लिखी हुई है कि when two or more forces are parallel to each other with equal magnitude so they are called parallel forces. यानी कि दो और मोर फोर्सेस जो कि क्या है, एक दूसरे के पैरेलल है और उनका मैग्नीट्यूड भी क्या है, सेम, तो उनको कह दिया जाता है बेटा पैरेलल फोर्सेस। चलिए अगला लिखा है नॉन पैरेलल फोर्सेस, जो कि क्या है, इसके जस्ट अपोजिट है। इसमें लिखा है when two or more forces are non parallel to each other with equal magnitude so they are called non parallel forces. चलिए।